देश के प्रतम स्वतंतरता संग्राम के प्रसित सेनानायक तार्थ्या टोपे का जन 1805 इस्वी में पूर्णा में हुआ था उनके पिता का नाम पांडुरंग येवलेकर था तथा तार्थ्या टोपे का पूरा नाम रामचंद्र पांडुरंग येवलेकर था उनके पिता पांडुरंग अन्ना सहाब कहलाती थे और पेश्वा बाजिराव द्यूत्य के गरह विबाग का काम देखते थे अंग्रेजों की कूट निती के कारण जब पेश्वा बाजिराव को पूना की गदी छोड़कर कानपूर के निकट बिठुर में आकर बसना पड़ा तो उनके साथ पांडुरंग भी तात्या को लेकर बिठुर आ गए उस समय तात्या की उम्र तीन वर्ष थे तात्या की शिक्सादिक्सा पेश्वा के दंतक पुत्रो और मननूप्रांत तमबिकी पुत्री मनूबाई जो जासिकी राने लक्ष्वीबाई के साथ हुई तात्या बड़ी तीविर बुद्धी के तथा सहासी व्यक्ति थे बड़ा होने बर पेशवा ने उसे अपना मुन्सी बना लिया इस पद पर काम करते हुए उसने एक करमचारी का बश्टाचार पकड़ा तो प्रसन होकर पेशवा ने उसे पुरुष का स्वरुप अपनी रत्न जड़ टोपी देखर सम्मानित किया तबी से वह तात्या टोपे के नाम से प्रसिद हो गए 851 में जब पेशवा बाजिराव का देहान्त हो गया तो अंग्रेजों ने उनके दंतक पुत्र नाना साइब को उनका उत्रा अधिकारी मानित से इनकार कर दिया और पेशवा को मिलने वाली पैंशन भी बंद कर दी इसके बाद 857 में विदेशियों के विरुद जो युद आरम हुआ उनमें तात्या टोपे ने बड़ी विज़ता का परिशे दिया क्रंतेकार्यों ने कानपूर पर अधिकार कर लिया तात्या ने 20,000 सेनेकों की सेना का नितित्व करके कानपूर में अंग्रेज सेनापती विंधम को तथा केम्पवेल को परास्त करके भागने के लिए मजबूर कर दिया उस समय लोकों को जोतिसी मौलवी, मदारी, सादू सन्यासी, आधि के वेश में भेज कर कमल, पुष्व और रोटी के साथ संगर्ष का संदेश प्रसारित किया गया कानपूर में अंग्रेजों को पराजित करने के बाद तात्या ने जासी की राने लक्षमिभाई के साथ मिलकर मद्य भारत का मोर्चा संभाला यदपी बेतवा के युद में उसे सपलता नहीं मिली किन्तु सिग्रही पुनसंगर्टित होकर वह जासी की राने के साथ ग्वालिर की और बड़ा उसने सिंद्या की सेना को पराजित किया और सिंद्या आगरा में अंग्रेजों की सरण में चला गया प्रन्तु ग्वालियर पर कवजा करने में हीरोज को सफलता मिल गई और यही जासी की राने भी सहीद हो गई तात्या टोपे अंग्रेजों के हाथ नहीं आया लेकिन 1869 में सिंद्या की सामन्त मान सिंग की विश्वा सगात करके उसे पकड़वा दिया और अंत में इस वीर मराठा देशबक्त को 18 अपरेल 1869 को फासी पर चड़ा दिया गया